नमस्कार मैं हूं सभाखान राही और आप देख रहे हैं लुक मीडिया COVID-19 रोधी टीकों के दुश प्रभाव का ध्यन कर रही सरकार की एक समिती ने टीका करण के बाद N-Flexes की बज़े से मृत्यू के पहले मामले की पुष्टी की है COVID-19 का टीका लगाय जाने के बाद प्रतीकुल प्रभाव से मौत के 31 गंभी मामलों की समिती ने मुल्यांक किया राश्ट्रिये A.E.F.I समिती की रिपोर्ट के अनुसार अरसर साल के ग्व्यक्ती को 8 मार्श 2021 को टीका लगाया गया था जिसके बाद गंभीर अलर्जी होने से उनकी मौत्यू हो गई समिती के अध्याक्ष डॉक्टर N.K. अरोडा ने बताया कि ये COVID-19 से जुड़ा N.Flexus से मौत्यू का पहला मामला है इसे ये बात और पुक्ता होती है कि T.K. की खुराक लगवाने के बाद टिका करनकेंदर पर 30 मिनिट तक इंतजार जरूरी है अधिकतर N.Flexic प्रतिक्री आएं इससे अविधी में ही होती है और ततकाल उप्चार से रोगी को मृत्यू से बचाया जा सकता है समिती ने 5 ऐसे मामलों का अध्यन किया जो 5 फरवरी को सामने आए थे 8 मामले 9 मार्च को और 18 मामले 13 मार्च को सामने आए रिपोर्ट के अनुसार अप्रिल के पहले सप्ता के आखडो के अनुसार T.K. की प्रती 10 लाग खुराकों में मृत्यू के मामले 2.7 हैं और प्रती 10 लाग खुराकों के अस्पताल में भरती होने वाले मरीजों की संख्या 4.8 है समिती ने कहा कि केवल मृत्यू होना या रोगी का अस्पताल में भरती होना इस बात को सावित नहीं कर देता है कि ये घटनाय T.K. का लगवाने के कारण हुई समिती के अनुसार कुल 31 मामलों में से 18 मामलों का टीका करण से कोई लेना देना नहीं पाया गया साथ मामलों को अनिश्यत की श्रेणी में रखा गया तीन मामले T.K. के उतपास से संबंदित थे मृत्यू का एक मामला चिंत और विचैनी से जुड़ा पाया गया और दो मामलों को किसी श्रेणी में नहीं रखा गया उन्होंने कहा कि T.K. के उतपास से संबंदित प्रतिक्रियाए से आशे उन अपेक्षित प्रतिक्रियाओं से है जो मौझूदा विज्ञानिक साक्ष के अधार पर टीका करण के कारण हो सकती है समयती ने कहा कि T.K. के फायदे से नुकसान के मामली जोखिम की तुलना में बहुत ज्यादा है पूरी साफधानी बरते हुए नुकसान के सभी संकेतों पर लगाता नज़र रखी जा रही है और समय समय पर उनकी समिक्षा की जा रही है और ताजा खबरों के लिए देखते रहे हैं लुक मीडिया एक मिट हमारे साथ